नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज की सबसे बड़ी खबर और एक ऐसी खबर जिसको लेकर पूरे देश भर की निगाहें टिकी हुई है, क्योंकि आज भारत इतिहास रचने जा रहा है। आज भारत का तिरंगा चांद पर फहरने को बेकरार है। भारत का मून मिशन Chandrayaan-3 आज चांद के दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर शाम छह बजकर चार मिनट पर लैंड करेगा। लैंडर विक्रम भी पूरी तरह से तैयार है। इसरो के ऑफिस में जमकर तैयारियां भी की जा रही हैं। कहीं पूजा अर्चना तो कहीं यज्ञ तो कहीं दुआएं भी पढ़ी जा रही है। पर लैंडिंग के पहले के 17 मिनट को अगर समझे तो वो काफी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि पिछले 4 साल पहले जिस तरह से चंद्रयान 2 को चांद पर भेजा गया था, तब चंद्रयान 2 जो है उसी वक्त पे क्रैश हुआ था। तो आखिरी के 17 मिनट को समझेंगे। इस बड़ी खबर को समझाने के लिए मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कितना महत्वपूर्ण और चुनौती भरा होने जा रहा है लास्ट के 17 मिनट?
देखिए, ये हमारे ये चांद के सरफेस का जो है ये वीडियो है और यहीं पहुंचना है, ये चांद का सरफेस है और इतना डिफिकल्ट जॉब है, इसको आपको समझने की आवश्यकता है। आपने 17 मिनट की बात की, 17 मिनट में क्या होना है? 17 मिनट में इस Chandrayaan-3 को आप 1600 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, मतलब बुलेट की रफ्तार से भी ज्यादा, उस यान को 17 मिनट में कंट्रोल करके चांद की सतह पे 1 मीटर पर सेकंड के स्पीड में कम लेकर के आना है। ट्रिक बस इतना ही है कि अगर 3 मीटर पर सेकंड के स्पीड से अगर चंद्रयान चांद की सतह पे हिट नहीं करेगा, वैसे आइडियल 1 मीटर पर सेकंड, मतलब जिस तरीके से ड्रोन को हम नीचे लेकर के आते हैं तो 1 सेकंड में हम नीचे लेकर के जाते हैं, अगर ये 3 मीटर से ज्यादा स्पीड हो गया इसका तो फिर बुरी खबर आ जाएगी। लेकिन ये जो 17 मिनट में होना क्या है, अभी इस वक्त जब हम लोग इसको जान रहे हैं, पूरे देश में जो प्रार्थना की जा रही है, चांद आखिर है कहां? चांद दरअसल 25 किलोमीटर इंटू 135 किलोमीटर के इलिप्टिकल इस पे वो घूम रहा है। मतलब अभी जिस तरीके से वो चल रहा है चंद्रयान, वो नॉर्मल गति से सब कुछ, जैसा कि आपने बताया, इसरो बता रहा है कि सारी चीज़ें जो है बिल्कुल फिट है, अपनी जगह पे अपने रास्ते पे वो चल रही, ये पूरा यान चल रहा है।
तो जो चांद है, तो चांद के सबसे कम डिस्टेंस में 25 किलोमीटर सतह से दूर पे है और सबसे ज़्यादा में 134 किलोमीटर ये चांद है। तो ये इस तरीके से आपका ये चंद्रयान चल रहा है। लेकिन 17 मिनट में क्या होगा, इसको ब्रेक डाउन कर सकते हैं हम चार फेजेस में। एक फेज है रफ ब्रेकिंग फेज, दूसरा फेज है अल्टीट्यूड होल्ड फेज और तीसरा फेज है फाइन ब्रेकिंग फेज और चौथा टर्मिनल डिसेंट फेज। अब पहले फेज में क्या होगा? पहले फेज में ये हमारा जो चंद्रयान है वो स्पीड से चला आ रहा है और कितनी दूर तक आएगा वो, एक 17 मिनट पहले वो अपनी जगह से वो पहुंचेगा, जिस जगह उसको लैंड होना है उस जगह से 745 किलोमीटर दूर। और जो वर्टिकल, जैसा कि मैंने बताया कि 25 किलोमीटर दूर जो है वो चल रहा है, तो 25 किलोमीटर चांद की सतह से ऊपर और जिस जगह पे पहुंचना है उस जगह से 745 किलोमीटर जो है वो दूर है। अब उसको उस जगह से ऐसे डिसेंड करके आना है। अब कैसे आएंगे? तो पहले तो सबसे पहला काम कि नीचे लाने के लिए आपको ब्रेक अप्लाई करना पड़ेगा, स्पीड कंट्रोल करना पड़ेगा।
स्पीड कंट्रोल।
तो ये जो पहले फेज में जो स्पीड कंट्रोल होना है ये 1.6 मीटर पर सेकंड के हिसाब से जो चांद, ये जो यान चला आ रहा है उसको खत्म करके लाना है तीन सौ अंठावन मीटर पर सेकंड। मतलब अब ये नीचे की तरफ तो आ ही रहा है लेकिन स्पीड भी इसका कम हो रहा है और इस पहले फेज में 713 किलोमीटर ये सफर करेगा, जिसमें सारे ब्रेक्स लगा करके इसको स्लो डाउन करना है, इसको सारी चीजें करनी है। और ये जो डिसेंट का जो सिस्टम है, जितना वो स्पीड स्लो हो रहा है तो दो चीजें हो रही है, एक तो इधर से डिस्टेंस और एक इधर से डिस्टेंस। तो ये आपको स्लो डाउन जो है ये 61 मीटर पर सेकेंड वो एंगल में उसको जो है उसको डाउन करना होगा। और पहले फेज में वो अपने डिस्टेंस से जहां पे उसे उतरना है उसे 32 किलोमीटर दूर वहां जाकर के क्रिटिकल काम करना पड़ेगा और वहीं से हम सेकंड फेज में घुस जाएंगे। और जो सेकंड फेज है ये अल्टीट्यूड होल्ड फेज है। अब वहां पे एक बहुत ही क्रिटिकल काम होना है। ये वही जगह है जहां पिछली बार चंद्रयान जो है वो फेल हुआ था, वहीं से वो कम्युनिकेशन गड़बड़ हुआ था। इस चंद्रयान को 10 सेकंड के लिए वहां पे हॉवर करना है। 10 सेकंड में उसको यह तय करना है कि वो किस जगह पे स्पॉट करेगा। 10 सेकंड के अंदर उसको यह भी तय करना है कि ये जगह सही है या नहीं है। और अगर जगह सही है, मतलब कोई ट्रेंच नहीं है, कोई गड्ढा नहीं है, बड़ा पत्थर नहीं है, बोल्डर नहीं है, तो वो वहीं पे वो फाइनल अपने डेस्टिनेशन को पिक करेगा। पिछली बार इसी को पिक करने में गड़बड़ी हुई और जो मैंने कहा कि कहां 1600 मीटर पर सेकंड के स्पीड को घटा करके आपको लेकर के आना है उसे मैक्सिमम 3 मीटर पर सेकंड, मतलब ये ऊपर से ये हाइट आप ले लीजिए तो ये एक सेकंड में इस स्पीड से जब तक,
मतलब आप जिस जगह की आप बात कर रहे हैं साउथ पोल में जहां उतारा जाएगा, वो स्पेस तो ऑटोमेटिकली बहुत ज्यादा डेंजरस होता है, चुनौतीपूर्ण होता है, अंधेरा होता है, उबड़ खाबड़ सतह होगी, तो कैसे लैंड होगा?
और ये, ये, ये 10 सेकंड में उसको ये करना है। पिछली बार यहीं पे गड़बड़ हुई थी, हमने गलत जगह पे वो चूज किया और वहां पे जब वो क्राफ्ट पहुंचा, चंद्रयान पहुंचा, वो वहां पे पलट गया। अब इस बार क्या-क्या पिछली बार से हमने सीखा, तो इस बार ये जो तय होगा, और मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीजें चंद्रयान खुद ब खुद करेगा। उसके लगे सिस्टम, यहां से नहीं कि यहां से आप कंट्रोल करके उसको बता रहे हैं कि यहां नहीं, यहां उतरना है, कोई प्लेन नहीं जा रहा है, नहीं होगा।
कमांड कम्युनिकेशन नहीं हो पाया,
अब वहां पे जो इस बार ये किया गया है वो कैमरास बेहतर लगाए गए हैं और डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस में आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है और ये जो पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो अब एक बार तय हो गया कि वहां पे उतरना है, तो उतरने से जो डिस्टेंस जो होगा, अब धीरे-धीरे हम सेकेंड फेज को खत्म करके वो 28 किलोमीटर के आसपास हम पहुंच गए।
स्ट्रक्चर है।
28 किलोमीटर दूर है डिस्टेंस में और हम नीचे उतर रहे हैं 56 मीटर पर सेकंड, मतलब हम आगे भी जा रहे हैं, नीचे भी उतर रहे हैं, तो 56 मीटर पर सेकंड के हिसाब से हम नीचे भी जा रहे हैं और आगे हम बढ़ रहे हैं, जो हमको 22 किलोमीटर 28 किलोमीटर जो है तय करना है, साढ़े अट्ठाईस किलोमीटर। अब इसके बाद अगला फेज आता है जिसको कहते हैं फाइन ब्रेकिंग फेज। ये अब हम पहुंच गए हैं कहां, उस जगह पे जहां से अब हमको नीचे उतरना है। यह भी बड़ा क्रूशियल फेज है और इस समय तक ये जो चंद्रयान है वो 800 से 1300 मीटर सतह के ऊपर से, अब कहां तक हम लोग पहुंच गए कि इस जगह पे पहुंच गए, हम लोगों ने लोकेट कर लिया, सब कुछ कर लिया। अब ये चंद्रयान वर्टिकल डिसेंट करेगा।
वर्टिकल डिसेंट करेगा तो ये जो पूरा ये जो फेज है ये 800 से 1300 मीटर की दूरी पे है। अब टोटल टाइम जो है ये करीब 12 सेकंड तक वहां पे वो हॉवर कर सकता है। और अगर उसको ये पता चलता है कि आगे गड्ढा है या कुछ है तो वो 150 मीटर की डिस्टेंस में वो वहीं पे डिसाइड कर सकता है कि इस जगह पे नहीं, इस जगह पे हम कर सकते हैं। और ये सारी चीजें जो है वो होगी। और इसमें टोटल टाइम जो लगेगा जो थर्ड फेज में, वो 175 सेकंड में ही सारा कुछ करना होगा। आप ये समझिए कितना डिफिकल्ट काम है। और सब कुछ सही रहा कि हमने सही जगह चूज कर लिया, समतल जमीन, और जो स्पीड हमने कंट्रोल कर लिया वो बिल्कुल अपने हिसाब से चल रहा है, तो टर्मिनल डिसेंट फेज जो चौथा फेज है कि फिर चंद्रयान धीरे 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 वो नीचे उतरेगा। और ये जो 1300 मीटर जो मैं बता रहा हूं उससे उसको नीचे उतरने में कुल मिलाकर के 73 सेकंड लगेंगे। जो फाइनल डिसेंट जो नीचे की ओर आएगा वो टोटल 73 सेकंड्स। तो कलेजा जो है वो धक धक कर रहा है।
सभी का कर रहा है।
और इसलिए ये जो सारी चीजें, और जैसे ही वो लैंड कर गया तो फिर उसके बाद फिर सारी प्रक्रियाएं जो है वो ऐसी होंगी कि जिस पे पूरा हिंदुस्तान गर्व करेगा।
जी, isro के कई वैज्ञानिकों की तरफ से लगातार बयान भी आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया था तो किस तरह से हम सफलता हासिल करें उसको लेकर पूरी तरह से डिजाइन किया गया था, लेकिन इस बार चुनौती ज्यादा है क्योंकि एक बार हम सबक ले, ले चुके हैं। तो इस बार में और चंद्रयान 2 में क्या कुछ डिफरेंसेस है जिसको लेकर हम ये कह सकते हैं कि हाँ ये मिशन जो है वो सक्सेस होने जा रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी चीज, पिछली बार जहां गलती हुई उसको हमने सुधार लिया। जहां वो सेकेंड फेज में जिस स्पॉट को हमको चूज करना था उस जगह को स्पॉट करने में गड़बड़ हुई। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल हालांकि वो बनाया गया था, बनाया गया था कि उसको भी डाला जाए, लेकिन पिछली बार इतना ज्यादा उसको कह सकते कि हड़बड़ी थी और किसी तरीके से उन लोगों को लगा दे वर ओवर कॉन्फिडेंट कि भाई वो हो जाएगा मिशन जो है वो, वी वर ऑलमोस्ट देयर। बस वो जो मैंने कहा कि लास्ट क्रिटिकल फेज कि आपको इस पूरे चंद्रयान को 1 से 3 मीटर पर सेकंड के स्पीड में उसको जमीन पर लैंड करवाना है, यही सबसे बड़ी चीज है। जैसे घर में हम लोग ड्रोन वगैरह चलाते हैं तो कभी लैंडिंग खराब हो जाता है, पूरा ड्रोन टूट जाता है। और एक चीज उसमें और इंपॉर्टेंट है, वो ये कि एट एनी कॉस्ट जो चंद्रयान है वो सीधा सीधा आए, ताकि फिर उसके बाद दरवाजे खुलेंगे, रोवर निकलेगा, फिर एक दूसरे की तस्वीरें ली जाएगी, फिर कम्युनिकेशन सेट होगा जहां इसरो के हेडक्वार्टर में, और उसके बाद सारी चीजें स्मूथ हो जाएगी। बस क्रिटिकल ये जो चार फेजेस जो मैंने बताए वो बहुत ही क्रिटिकल है। लेट्स होप कि आज जो है हिंदुस्तान का तिरंगा न सिर्फ चंद्रमा में फहराया जाए बल्कि पूरे दुनिया में भी भारत का जो परचम जो है वो सबसे ज्यादा चमकता दमकता नजर आए।
जी, बहुत अच्छे से आपने इन चार फेजेस को समझाया, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो आज का दिन वाकई में बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे वक्त जो है वो करीब नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे सभी की धड़कनें बढ़ रही है और उम्मीद करते हैं, और जिस तरह से इस इसरो के पूरे वैज्ञानिक कॉन्फिडेंट है, उससे लगता है कि आज हम इस मिशन को सफलतापूर्वक हासिल कर लेंगे। इंतजार कीजिए, देखते हैं क्या होता है। उम्मीद करते हैं कि आज भारत का तिरंगा चांद पर लहरे। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.